नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel fair and care tips में। दोस्तों, चेहरे की झुर्रियों से परेशान हैं तो आज हम आपके लिए कुछ घरेलू नुस्खे लेकर आए हैं। लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके साथ ही घंटे के बटन को ज़रूर दबाएँ। सर्दियों के मौसम में ठंडी हवाओं की वजह से हमारी स्किन रूखी और बेजान नज़र आती है, जिसकी वजह से हमारे स्किन को काफ़ी नुकसान पहुंचता है। ऐसे में चेहरे और हाथों की स्किन ड्राई होने के साथ झुर्रियाँ नज़र आने लगती है। इस मौसम में स्किन को बार बार मॉइस्चराइज करने की ज़रूरत पड़ती है। सर्दियों में ठंडी हवाओं की वजह से हाथों की स्किन में भी झुर्रियाँ दिखने लगती है। तो आज हम आपको बताएँगे कुछ घरेलू नुस्खे जो आपकी हाथों और चेहरे की सुरक्षा करेगा। चेहरे की झुर्रियों को मिटाने के लिए हम ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल करेंगे। आपकी स्किन के लिए यह बेहद ही फ़ायदेमंद है। आप हर रोज़ सोने से पहले ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल कर झुर्रियों से छुटकारा पा सकते हैं। हर रोज़ सोने से पहले हाथों में ऑलिव ऑयल से मसाज करें। एक बार ऐसा हो जाए तो कॉटन ग्लव्स पहने और रात भर सो जाएँ। फिर सुबह उठकर गर्म पानी से हाथों को धो लें, जिससे आपके हाथों की झुर्रियाँ कम हो जाएँगी। इसके साथ ही हम नींबू और ब्राउन शुगर का इस्तेमाल कर सकते हैं। नींबू में अधिक मात्रा में विटामिन सी होता है। विटामिन सी फ़ूड खाने से स्किन हेल्दी और ग्लोइंग नज़र आती है। जब भी बात झुर्रियों को हटाने की होती है तो नींबू और ब्राउन शुगर के स्क्रब का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए आप एक बाउल में एक नींबू लें और आधा चम्मच ब्राउन शुगर का इस्तेमाल करें और इसे मिलाकर एक स्क्रब बनाएँ। हफ़्ते में दो से तीन बार इस मिश्रण को अपने चेहरे पर लगाएँ, जिससे आपको कुछ दिनों में फ़र्क नज़र आएगा और आपके चेहरे की झुर्रियाँ भी कम हो जाएँगी। इसके साथ ही आप चावल के पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चावल का पेस्ट सिर्फ़ स्वादिष्ट खाना बनाने के लिए ही नहीं, बल्कि स्किन ट्रीटमेंट के लिए भी उपयोगी माना जाता है। चावल का पेस्ट झुर्रियों को कम करने में भी मदद करता है। एक कटोरे में चावल का पेस्ट तैयार कर उसमें दो चम्मच गुलाब जल मिलाकर अपने चेहरे पर इस्तेमाल करें, जिससे आपको कुछ दिनों में फ़र्क नज़र आएगा। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।